हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं डेली करंट अफेयर पे वार, जहाँ पर कवर करेंगे हम लोग वो सारे न्यूज को कवर जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है for SSC exam, railway exam, IB, ACIO, SSC GD, teaching और दोस्तों स्टेट एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। लेकिन कहते हैं ना दोस्तों, करेंगे एक नए दिन की शुरुआत एक नए जोश के साथ, जहां पर हम लोग करेंगे करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके के भी सवाल। तो स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से क्या करेंगे, इस सेशन के लिंक को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देंगे सो that कि वो भी यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा, A little progress each day adds up to the big result। दोस्तों आप जो धीरे-धीरे जो आप कदम बढ़ाते चलते हो प्रतिदिन, वो दोस्तों कदम एक दिन जो है बड़े मुकाम में तब्दील हो जाता है। बस आपको क्या करना होता है, उस कदम पर भरोसा रखना होता है और सोच समझ कर चलना होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? मंडे टू फ्राइडे मिलते हैं सुबह 6 बजे से 7 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं डेली करंट अफेयर। और फिर सैटरडे को भी जुड़ते हैं स्पेशल जीके क्लास के लिए, तो आप मेरे साथ सैटरडे को भी जुड़ सकते हैं स्पेशल जीके क्लास के लिए, ठीक है। तो मंडे टू फ्राइडे सुबह 6 से 7 बजे। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों आज इंपॉर्टेंट डे है, क्योंकि आज है ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर, और ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे। क्या मनाते हैं? यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे मनाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा 12 दिसंबर को। और इस बार का जो विषय है वह है दोस्तों health for all time for action. क्या है? Health for all time for action, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कल मैंने आपको एक होमवर्क दिया था क्लास में। होमवर्क ये था, name the hottest place on the earth. पृथ्वी पर सबसे गर्म स्थान कौन सा है उसका नाम बताएं। ये आपको होमवर्क दिया गया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा कि यहाँ पे Furnace Creek in Death Valley. क्या है? Furnace Creek in Death Valley, जो कि आपको कैलिफोर्निया यूएसए में देखने को मिलता है। यहां पर अगर हम बात करें हाईएस्ट टेम्परेचर जो जाता है या फिर मैक्सिमम टेम्परेचर हम कहेंगे, हाईएस्ट टेम्परेचर या फिर मैक्सिमम टेम्परेचर जो देखने को मिलता है हमें, वो कितना मिलता है? तो 56.7 डिग्री सेल्सियस तक देखने को मिलता है। दोस्तों पृथ्वी पर ये सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे क्या बोलेंगे, हाई जो है टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है। That's why this is the hottest place, ठीक है। याद रखेंगे क्या नाम है, Furnace Creek in Death Valley, California, USA. चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, एक बार यस टाइप कर देंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन के रिवीजन के लिए, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी हमें याद होते रहे। तो जल्दी जल्दी से एक बार यस टाइप करेंगे।
तो यस यस यस, तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, who has taken oath as the chief minister of Mizoram in December 2023। December 2023 में मिजोरम के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? श्री पू लालधोमा या फिर श्री जोराथंगा या फिर श्री पू लालदेंगा और श्री थेंगा, सॉरी थेनफुंगा साइलो। क्या होंगे correct answer? Option number A, A जो लोग कह रहे हैं पू लालधुमा, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। श्री पू लालधुमा जो है ये नए मुख्यमंत्री हैं कहाँ के? मिजोरम के। इससे पहले आप लोग को पता है, आप लोगों ने बताया था कि तेलंगाना के भी जो है नए मुख्यमंत्री बने थे। तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन बने थे? रेवंत रेड्डी। क्या नाम है? रेवंत रेड्डी नाम है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए, which country has been selected as pioneer lead country for the International Maritime Organization Green Voyage 2050 project? कह रहे अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन ग्रीन वॉयज तो जो है 2050 परियोजना के लिए किस देश को अग्रणी देश के रूप में चुना गया है? चाइना, इंडिया, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया। क्या होगा करेक्ट आंसर? यहाँ पे कह रहे सर अपना प्यारा भारत, इंडिया को जो है दोस्तों अग्रणी जो है देश चुना गया है, तो ध्यान रखिएगा इंडिया यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, भारत करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल, what is the rank of India in the climate change performance index 2023? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? छठवां है, सातवां है, आठवां है या फिर नौवां है? कौन सा स्थान है भारत का? सातवां, सातवां कह रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने एक जो है दोस्तों एक स्टेप जो है अच्छा परफॉर्म करते हुए आगे आ चुके हैं। ठीक है, पहले हम लोग 8 पे थे, अब 7 पे हैं। अगर हम बात करें 2014 में, 2014 में हम लोग 31वें रैंक पे थे, थर्टी फर्स्ट रैंक पे थे। और अभी दोस्तों अगर हम बात करते हैं 2023 चल रहा है और हम लोग जो है 7वें स्थान पर हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country is hosting the annual GPAI summit in December 2023? कह रहे हैं दिसंबर 2023 में वार्षिक जीपीएआई शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? चाइना, इंडिया, यूएस और फ्रांस। कौन कर रहा है जल्दी से बताइए। इंडिया, इंडिया कह रहे हैं, तो जो लोग इंडिया कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा इंडिया जीपीएआई 2023 की जो है मेजबानी करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है, where was the sixth NSA level meeting of Colombo security conclave held? कह रहे कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव की छठी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर स्तरीय जो है बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? Colombo Sri Lanka, Port Louis Mauritius, New Delhi India और ढाका बांग्लादेश। कहां पर हुआ है? वेरी गुड, जो लोग कह रहे हैं option number B Port Louis Mauritius, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Port Louis Mauritius is the correct answer. Next question आपके लिए ये रहा, Who is collaborating with UNICEF to launch the Green Rising Initiative? Green Rising पहल शुरू करने के लिए यूनिसेफ के साथ कौन सहयोग कर रहा है? क्या वो चाइना कर रहा है, इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका?
यहां पर भी कह रहे सर अपना प्यारा भारत, इंडिया इंडिया इंडिया, तो जी हाँ अपना प्यारा भारत यहां पर भी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला सवाल, where was the avionics expo 2023 inaugurated? Avionics expo 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? क्या वो मुंबई में किया गया, न्यू दिल्ली, बेंगलुरु और हैदराबाद? कहां पर किया गया जल्दी से बताइए। कह रहे सर न्यू दिल्ली होना चाहिए, तो जो लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं बी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। न्यू दिल्ली में जो है एवियोनिक्स एक्सपो 2023 का जो है इनॉग्रेशन किया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which two companies have initiated AI alliance, ठीक है, कह रहे हैं किन दो कंपनियों ने जो है एआई अलियांस की शुरुआत की है? क्या वो गूगल और माइक्रोसॉफ्ट है, मेटा और आईबीएम है, एप्पल और एनवीडिया है, फेसबुक और अमेजॉन है? कौन है जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर मेटा और जो है आईबीएम, उन्होंने दोनों ने कंपनी मिलकर जो है एआई अलियांस की शुरुआत की है, तो जी हाँ बिल्कुल मेटा और आईबीएम जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल, which Indian film has won the Silver User Award at the Red Sea International Film Festival 2023? कह रहे हैं कि किस भारतीय फिल्म ने Red Sea International Film Festival 2023 में सिल्वर यूजर पुरस्कार जीता है? Hanging Garden, In Flame, Dear Jassi और द टीचर। करेक्ट आंसर क्या होगा? डियर जस्सी, डियर जस्सी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। डियर जस्सी ने जो है सिल्वर यूजर पुरस्कार जीता है। वहीं पर अगर हम बात करें इनफ्लेम ने जो है गोल्ड, ठीक है, गोल्ड यूजर, ठीक है, गोल्ड यूजर, ठीक है, अवार्ड जीता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। Who will be felicitated with the Motion Picture Association Asia Pacific Copyright Educator of the Year Award? कह रहे हैं कि Motion Picture Association Asia Pacific Copyright Educator of the Year Award से किसे सम्मानित किया जाएगा? सिद्धार्थ रॉय कपूर, ख्वाजा अहमद अब्बास, अरुण कुमार आहूजा और फरहान अख्तर। किसे किया जाएगा? यहां पर कह रहे sir A option, A option, तो करेक्ट आंसर जो लोग सिद्धार्थ रॉय कपूर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा, सिद्धार्थ रॉय कपूर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who has been conferred with the Ati Vishisht Rail Seva Award? अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार से किसे जो है सम्मानित किया गया? अरुण कुमार जैन, सतीश कुमार, रूप एन सुंकर और जो है प्रशिष्टि श्रीवास्तव। करेक्ट आंसर बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रशिष्टि श्रीवास्तव जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 444, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Prashasti Srivastava is the correct answer. चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं।
देखिए, at COP 28 the draft text for Santiago network has been adopted, what is it related to? कह रहे कॉप 28 में सैंटियागो नेटवर्क के लिए एक मसौदा पाठ को अपनाया गया, इसका संबंध किससे है? To bolster sustainable shipping, to help developing countries from climate change impact, to boost green energy infrastructure development, to use, uh, user environment awareness among developing countries. क्या होगा correct answer? B option, B option जो लोग कह रहे हैं यहाँ पर to help developing countries from climate change development, uh, sorry climate change impact, उनका करेक्ट आंसर होगा। विकासशील देशों को जलवायु परिवर्तन के सब जो है दोस्तों, uh, प्रभाव से बचाने में मदद करना इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। अच्छा, according to the 2023 world malaria report, what percentage of malaria cases in the WHO South East Asia region did India account for in 2022? 2023 विश्व मलेरिया रिपोर्ट के अनुसार 2022 में WHO दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में मलेरिया के कितने प्रतिशत मामले भारत में थे? 46, 55, 66 और 75। क्या होगा करेक्ट आंसर फटाफट बताइए। 66, 66 जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा 66 यहाँ पे होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 66% हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, in the QS World University Ranking Sustainability 2024, what is the global ranking of Delhi University? कह रहे हैं जो कॉकरेल साइमेंट की रिपोर्ट आती है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, उस सस्टेनेबिलिटी 2024 में दिल्ली विश्वविद्यालय का जो है वैश्विक रैंकिंग क्या है? क्या वो 151 पर है, 220 में, 303 और 387? कौन से स्थान पर है दिल्ली यूनिवर्सिटी? तो जो लोग 220 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दिल्ली यूनिवर्सिटी की रैंकिंग जो है वो है 220th rank, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते। तो दोस्तों ये थे हमारे प्रीवियस डे के दोस्तों क्वेश्चन, जिसका भी हम लोगों ने किया रिवीजन, सो that कि पुराने क्वेश्चन भी आपको याद होते रहे। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे फोकस करेंगे top 5 news of the day, मतलब दिन के वो 5 मुख्य समाचार जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही इंपॉर्टेंट, और आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या चल रहा है। तो एक एक पॉइंट के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और पहला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि अभी देखिए मेघालय का जो लेगदोंग टर्मरिक है, ठीक है, जो लेगदोंग हल्दी है, और अगर हम बात करें गारो दकमंदा है, लरनई पॉटरी है, ठीक है, पॉटरी जो कि दोस्तों आप लोग देखोगे छोटे-छोटे मटके टाइप के, ठीक है, और गारो चुबिच्ची, चुबिच्ची एक तरीके का क्या है दोस्तों, ये राइस को फर्मेंट करके बनाया जाता है, एक तरीके का बियर है, ठीक है, बियर अल्कोहल, ठीक है, कह सकते हैं। तो चुबिच्ची जो है उसको जीआई टैग दिया गया है। किसको किसको जीआई टैग दिया, ध्यान से सुनिएगा। मेघालय के लकदोंग टर्मरिक को, ठीक है, लकदोंग हल्दी को, ठीक है, गारो दकमंदा को किसको दिया गया है, गारो दकमंदा को, लरनई, लरनई पोट्री को दिया गया है, और गारो चुबिच्ची को दिया गया है। ये चार प्रोडक्ट को जो है जीआई टैग दिया गया है मेघालय राज्य से, ठीक है। और जीआई का फुल फॉर्म क्या है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। क्या है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इसका फुल फॉर्म है, ये याद रखिएगा, ठीक है। हिंदी में कहते हैं भौगोलिक संकेतक, ठीक है। चलिए थोड़ा सा दोस्तों दूसरे पॉइंट पढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर देखिए, ट्राइबल लीडर जो है विष्णु देव साई, कौन? विष्णु देव साई जो है वो दोस्तों बन चुके हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, ठीक है। ये याद रखिएगा कि दोस्तों यहाँ पे ट्राइबल लीडर हैं ये, ठीक है, और जिनका नाम है Vishnu Deo Sai has become the new Chhattisgarh chief minister, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए हाल ही में छत्तीसगढ़ के कौन मुख्यमंत्री, क्योंकि आपको पता है दोस्तों छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे कि इलेक्शन हुए थे, ठीक है। और तेलंगाना के ऑलरेडी जो है दोस्तों रेवंत रेड्डी जी जो मुख्यमंत्री बन चुके हैं, ठीक है, ऑलरेडी हम लोगों ने बात की है। छत्तीसगढ़ के आप देख सकते हैं विष्णुदेव साई जी को बताया गया है। मिजोरम के जो है दोस्तों किसको बताया गया था? लाउधामा जी को बताया गया था, पू लाउधामा जी को। फिर उसके बाद आपको ध्यान रखना है अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट जो है दोस्तों मोहन यादव, मोहन यादव जो है दोस्तों इनको मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा मोहन यादव जी, ठीक है। यहाँ पे विष्णुदेव साई कहाँ के हैं? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री। और मोहन यादव जी कहाँ के बन रहे हैं नए मुख्यमंत्री? वो है मध्य प्रदेश के, ठीक है। और जगदीश देवड़ा जो है, जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला, कौन? जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला जो है ये डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर रहेंगे कहाँ के? तो याद रखना है मध्य प्रदेश के। कहाँ के? मध्य प्रदेश के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर, टेलर स्विफ्ट जो है दोस्तों बहुत ही प्रख्यात जो है संगी, संगीतकार है भाई, संगीत आ, ये गाना गाती है, म्यूजिशियन है, ठीक है। टेलर स्विफ्ट आप लोगों ने नाम बहुत सुना होगा, ठीक है। इनको Times person of the year बताया गया है। क्या? टाइम्स जो मैगजीन है उसके अकॉर्डिंगली अगर हम बात करें तो इनको पर्सन ऑफ द ईयर बताया गया है। क्या नाम है? टेलर स्विफ्ट, ठीक है, नाम तो सुना ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहे हैं in the number of fatalities in the road accident. देखिए जो रोड एक्सीडेंट्स होते हैं, ठीक है, उसमें अगर हम देखते हैं तो यूपी जो है टॉप पर है। यूपी में सबसे ज्यादा रोड एक्सीडेंट देखने को मिले हैं, ठीक है। तो UP stands top on the list. उसके बाद Tamil Nadu, Maharashtra, according to the NCRB report 2022। NCRB क्या है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। क्या है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, ठीक है। तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की अभी जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग यूपी में सबसे ज्यादा रोड एक्सीडेंट देखने को मिले हैं, फिर तमिलनाडु और फिर महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए, तो ये थे दोस्तों हमारे top five news of the day जिसको अभी हम लोगों ने देखा है। अब हम लोग फोकस करेंगे इंपॉर्टेंट हेडलाइंस पर। हेडलाइन आप लोगों ने देखा होगा अखबारों में होते हैं और ये दोस्तों बोल्ड में मेंशन होते हैं, टॉप पर मेंशन होते हैं। इनसे सवाल पूछे जाते हैं एसएससी, रेलवे, डिफेंस जैसे एग्जाम में दोस्तों। तो एक एक बारीकी से हेडलाइन देखिएगा और इन्हीं हेडलाइन पर हम लोग लास्ट में करेंगे क्विज और देखेंगे कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो पहली हेडलाइन के साथ बढ़ते हैं और पहला हेडलाइन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, गारो दकमंदा, क्या गारो दकमंदा, लरनई मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तन वही पॉट जैसे बने होते हैं छोटे छोटे से, ठीक है। गारो चुबिच्ची, गारो चुबिच्ची एक बियर है जो कि दोस्तों राइस को फर्मेंट करके बनाई जाती है, चावल को जो है फर्मेंट किया जाता है। के साथ मेघालय की जो है लाकडोंग हल्दी, तो लाकडोंग जो हल्दी है मेघालय की, इनको जो है दोस्तों भौगोलिक संकेत टैग दिया गया। भौगोलिक संकेत मतलब जीआई टैग दिया गया है। अब देखिए इस सवाल ये बनता है कि बताइए जीआई टैग जो है ये कितने वर्ष के लिए रहता है, कितने वर्ष के लिए? तो ये 10 साल के लिए रहता है, 10 इयर्स के लिए रहता है, 10 इयर्स के लिए ये रहता है, ठीक है। अभी देखिए आपको याद होगा कुछ समय पहले ही सैफ्रॉन, ठीक है, क्या सैफ्रॉन, सैफ्रॉन जो है उसको भी जीआई टैग दिया है, ठीक है, जिसको हम लोग केसर कहते हैं। अब आप कहोगे केसर को तो पहले ही दिया जा चुका है जम्मू एंड कश्मीर से, लेकिन दोस्तों क्या होता है कि जब दोस्तों इसकी अवधि खत्म हो जाती है, मतलब 10 साल हो जाएगा, तो इसका मतलब है इसको वापस से रिन्यू कराना होगा। तो सैफ्रॉन को वापस से जो है जीआई टैग दे दिया गया, राइट। और अगर हम बात करें भारत में पहला जीआई टैग जो दिया गया था, फर्स्ट जीआई टैग जो दिया गया था वो किसको दिया गया था? तो आपको याद रखना है दार्जिलिंग टी को। किसको दिया गया था? दार्जिलिंग टी को दिया गया था, ये ध्यान रखेंगे। दार्जिलिंग टी को कब दिया गया था? तो 2004-5 में दिया गया, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। जीआई टैग जैसे दोस्तों 2023 में बहुत सारे प्रोडक्ट्स को दिए गए, कच्चाई लेमन को दिया गया, ठीक है, बनारसी पान को दिया गया, लंगड़ा मैंगो को दिया गया, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें अलग-अलग प्रकार की जो राइस है, चावल है, असम के राइस को दिया गया, ठीक है, फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल के राइस को, तो ऐसे तरीके से जीआई टैग दिए गए, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है देखिए, चीन ने चौथी पीढ़ी के गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर पावर प्लांट का दुनिया का पहला, दुनिया का पहला, ध्यान सुनिएगा, दुनिया का पहला वाणिज्यिक जो है संचालन शुरू किया है। किसका? ये दोस्तों गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर पावर प्लांट का, ठीक है। तो किसने लॉन्च किया है ये? तो चाइना ने। तो China has launched world's first commercial operation of fourth generation gas cooled nuclear reactor. Gas cooled nuclear reactor, ये ध्यान रखेगा। इससे पहले हम लोग लिक्विड कूल्ड जो है न्यूक्लियर रिएक्टर का इस्तेमाल कर रहे थे। गैस कूल्ड न्यूक्लियर रिएक्टर पहला न्यूक्लियर रिएक्टर है जो कि फोर्थ जनरेशन का है और ये पूरी तरीके से जो है कमर्शियल ऑपरेट कर रहा है। तो ये विश्व का पहला commercial operation fourth generation gas cooled nuclear reactor है जो कि दोस्तों लॉन्च किया गया है चाइना के द्वारा। किसके द्वारा? चाइना के द्वारा, ये याद रखेंगे।
आगे बढ़ते हैं, अगला जो है दोस्तों हेडलाइन, आदिवासी नेता विष्णुदेव। देखिए दोस्तों कैसे याद करें, छत्तीसगढ़ में दोस्तों आदिवासी बहुत है, है ना, बिल्कुल सही बात है, छत्तीसगढ़ में आदिवासी बहुत है। और आदिवासियों की मदद कौन करेगा? तो मदद करने वाला सिर्फ एक ही होता है दोस्तों, वो होते हैं भगवान। भगवान मतलब एक दोस्तों एक सुपरस्टिशियस पावर, ठीक है, जो हम देख नहीं सकते बट है कोई तो, और वो दोस्तों अपन कह सकते हैं विष्णु जी। विष्णु जी एक भगवान है, है ना, तो वही मदद करेंगे। तो विष्णु देव साई, ठीक है, याद रखेगा, इनका नाम क्या है, विष्णु देव साई, जो कि छत्तीसगढ़ के क्या बन गए हैं, मुख्यमंत्री। तो ये उद्धार करेंगे कहाँ का, तो ये उद्धार करेंगे छत्तीसगढ़ का, ठीक है। तो इस तरीके से याद कर सकते हो, छत्तीसगढ़ में जनजाति ज्यादा है, जनजाति की कौन मदद करेगा, भगवान। भगवान कौन से, विष्णु भगवान, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, tribal leader Vishnu Deo Sai has become the new Chhattisgarh chief minister, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला जो है केंद्रीय गृह मंत्री जो है अमित शाह ने बिहार के पटना में 26वीं पूर्वी क्षेत्रीय बैठक की अध्यक्षता की है, ठीक है। तो यूनियन मिनिस्टर जो है दोस्तों, home minister Amit Shah has chaired twenty sixth eastern zonal meeting in Patna Bihar, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 26वीं जो है ईस्टर्न जोनल, अ, काउंसिल मीटिंग हुई है, ठीक है। और ये काउंसिल कहाँ पर हुई है, तो संवाद भवन जो आप देख सकते हो देश रत्न मार्ग पटना बिहार में, ठीक है। तो बिहार में ये हुआ था और किसने इसमें पार्टिसिपेट किया, तो अमित शाह जी थे इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्ताईसवां डब्ल्यू ए आई पी ए विश्व निवेश सम्मेलन 4 दिवसीय कार्यक्रम नई दिल्ली, कहां पे, नई दिल्ली भारत में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना ये कौन सा है, 27वां है, तो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो world association of invest, investment and promotion agency, ठीक है, world association of investment and promotional agencies, क्या कहेंगे, एंड प्रमोशन एजेंसीज या प्रमोशनल एजेंसीज, ठीक है, एंड प्रमोशन एजेंसीज इसका फुल फॉर्म है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि 27वां जो है अभी world association of investment and promotion agencies जो है ये कहां पर जो है हुई है, तो आप कहोगे नई दिल्ली में, ठीक है। कितने दिन की थी, तो ये 4 दिवसीय कार्यक्रम था, ये आपको ध्यान रखना है। The 27th World Association of Investment and Promotion Agencies World Investment Conference, a 4-day event, is being hosted in New Delhi, China. ठीक है, नई दिल्ली चाइना में इसको आयोजित किया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो है दोस्तों आपके लिए हेडलाइन, प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग डी ए आर पी जी ने ई गवर्नेंस एन ए ई जी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कारों के लिए योजना और वेब पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है। तो डिपार्टमेंट ऑफ जो है administrative reforms and public grievances, जिसको हम लोग क्या कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में डी ए आर पी जी कहते हैं, उन्होंने हाल ही में दोस्तों एक स्कीम लॉन्च की है वेब पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है, किसके लिए? National award for e governance, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो हाल ही में दोस्तों कौन से डिपार्टमेंट से आपसे पूछा जाएगा कि कौन से डिपार्टमेंट ने national award for e governance जो है लॉन्च किया है, तो आप कहोगे department of administrative reforms and public grievances, ठीक है, इन्होंने एक स्कीम और पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है एनसीआरबी, देखिए national crime record bureau NCRB, उनके अनुसार 2022 के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में हानि वाली मौतें की संख्या जो है उत्तर प्रदेश में जो है सूची में शीर्ष पर रहा है उत्तर प्रदेश, और इसके बाद तमिलनाडु और महाराष्ट्र। नंबर वन पे कौन? यूपी, नंबर टू पे तमिलनाडु और नंबर थ्री पे महाराष्ट्र। ये रिपोर्ट किसके द्वारा, मतलब ये किस रिपोर्ट में आई है? तो एनसीआरबी की रिपोर्ट में आई है, एनसीआरबी 2022 की रिपोर्ट में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हेडलाइन आपके स्क्रीन पर ये रहा। अगला हेडलाइन क्या कह रहा है कि फाइनेंशियल ईयर 23 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं के लिए कंपनी फाइलिंग में सूचीबद्ध उनके वेतन पैकेज के अनुसार जो है विप्रो के सीईओ थियरी डेलापोर्टे भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ के रूप में उभरे हैं। ध्यान से सुनिएगा, विप्रो के जो सीईओ हैं जिनका नाम है थियरी डेलापोर्टे, ठीक है, आपसे पूछा जाएगा अगर कभी कि बताइए विप्रो के सीईओ कौन है, तो आप कहेंगे थियरी डेलापोर्टे, ठीक है। उनको जो है emerge as the highest paid CEO, अब तक के सबसे ज्यादा जो है दोस्तों पेड किए जाने वाले सीईओ हैं भारत में, as per his salary package listed in the company filing for financial year 23, ठीक है। कंपनी फाइलिंग फाइनेंशियल ईयर 23 में जो अभी देखा गया, ये देखा गया कि भारत में सबसे ज्यादा जो पेड सीईओ है वो है विप्रो के सीईओ जिनका नाम है थेरी डेलापोर्टे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है हेडलाइन, 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय जो है दिवस मनाया गया है और 2023 का विषय क्या है? रिस्टोरिंग माउंटेन। क्या है? रिस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम, ठीक है। अभी आपने देखा होगा कि हम लोग ने कल ही देखा था कि यहाँ पे मनाया जाता है इंटरनेशनल माउंटेन डे, ठीक है। कब मनाया जाता है? तो ये 11 दिसंबर को मनाया जाता है और इस बार का जो थीम है या विषय है तो वो क्या है दोस्तों? रिस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम। क्या है ये? इंपॉर्टेंट हमारे लिए, रिस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हेडलाइन, यूनिसेफ की स्थापना जो है 11 दिसंबर 1946 को न्यूयॉर्क में संयुक्त जो है राहत पुनर्वास प्रशासन जो है प्रशासन द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित जो है माताओं और बच्चों को तत्काल राहत प्रदान करने के लिए की गई थी, ठीक है। तो यूनिसेफ फॉर एवरी चाइल्ड, आपको पता है यूनाइटेड नेशन जो है इंटरनेशनल चाइल्ड इमरजेंसी फंड इसको हम लोग कहते हैं, इसको जो है स्थापना की गई थी कब दोस्तों? आफ्टर वर्ल्ड वॉर, जब दोस्तों वर्ल्ड वॉर में जितने भी दोस्तों वर्ल्ड वॉर से ग्रस्त लोग थे उनकी मदद करने के लिए, खासकर माताओं और जो है बच्चों को, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसकी स्थापना हुई थी 11 दिसंबर उन्नीस को, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर आपको वहां मिलेगा तो न्यूयॉर्क में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है मोहन यादव। देखिए दोस्तों अब यहां पर बताइए, मैंने अभी आपको बताया कि छत्तीसगढ़ के दोस्तों मदद करने के लिए कौन आएगा, छत्तीसगढ़ में कौन है, जनजाति ज्यादा है, ठीक है, वहां की मदद कौन करेंगे, भगवान करेंगे। भगवान कौन, विष्णु करेंगे। कौन, छत्तीसगढ़ के आपने बताया कि मदद जो करेंगे छत्तीसगढ़ की वो करेंगे कौन, वो करेंगे विष्णु भगवान करेंगे। अब जब विष्णु भगवान यहाँ छत्तीसगढ़ की मदद करेंगे तो मध्य प्रदेश की भी तो मदद उन्हीं को ही करनी पड़ेगी, ठीक है। मध्य प्रदेश भी तो पड़ोसी देश है, तो मध्य प्रदेश में भी तो जनजाति ज्यादा है, ठीक है। तो अब उनकी भी दोस्तों मदद कौन करेंगे, भगवान करेंगे। और दोस्तों विष्णु जी को ही कहते हैं हम लोग मोहन, क्या कहते हैं, मोहन कहते हैं, है ना। श्याम, मोहन, ठीक है, कृष्णा, विष्णु, सब एक ही रूप है, है ना। कृष्णा, ये सब ये इन्हीं के रूप है। तो मोहन याद रख लीजिएगा, क्या, मोहन, ठीक है। मोहन यादव जी जो है वो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे और जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला ये दोस्तों डिप्टी सीएम होंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो Mohan Yadav to be new Madhya Pradesh chief minister, Jagdish Devda and Rajendra Shukla named deputy CM, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है हेडलाइन, भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता निखिल डे, क्या नाम है इनका, निखिल डे को अमेरिकी विदेशी विभाग द्वारा अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन के रूप में जो है नामित किया गया है। Indian social activist Nikhil De named as international anti corruption champion by US State Department, ठीक है। चलिए अगला हेडलाइन जो है, जावेद अख्तर को जो है अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। जावेद अख्तर जी को कहां पे सम्मानित किया जाएगा, तो जो अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल है उसमें इनको सम्मानित किया जाएगा जावेद अख्तर जी को, ठीक है। अगला हेडलाइन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकसित भारत 2047 युवाओं की आवाज लॉन्च की, ठीक है। तो पीएम नरेंद्र मोदी जो है Viksit Bharat at the rate 2047 voice of youth has launched, ठीक है। तो आप देख सकते हैं PM Modi launches Viksit Bharat at the rate 2047 voice of youth, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय सशस्त्र बलों को टुकड़ी संयुक्त सैन्य अभ्यास विनबैक्स 2023 के लिए हनोई पहुंची है। तो देखिए विनबैक्स, विन का मतलब क्या है, वियतनाम इंडिया बायलैटरल एक्सरसाइज, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। किसके किसके बीच में है, ये वियतनाम और इंडिया के बीच में है। और जो ये इस बार की एक्सरसाइज होने जा रही है वो कहाँ पे, हनोई में होने जा रही है। और Hanoi is the capital of Vietnam, right. तो ये ध्यान रखिएगा कि Indian armed forces contingent reaches Hanoi for joint military exercise WinBex, ठीक है, विनबैक्स नाम है इस एक्सरसाइज का।
चलिए अगला जो हेडलाइन है, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जो है डॉक्टर मनसुख लाल मंडविया, उन्होंने जैव प्रौद्योगिकी विकसित भारत के लिए नवाचार और कल्याण मार्ग विषय पर जो है वाइब्रेंट गुजरात, क्या वाइब्रेंट गुजरात प्री समिट को वर्चुअली संबोधित किया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, a pre vibrant summit biotechnology the path of innovation and wellness for Viksit Bharat, और ये कहां पर हुआ? गुजरात में, और ये वर्चुअली हुआ था, ये ध्यान रखिएगा। और इस किसके द्वारा किया गया है ये? तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जो है मनसुख लाल मंडविया जी के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले हेडलाइन पर। देखिए INS Sumedha, INS Sumedha, INS का full form Indian naval ship, ठीक है। आईएनएस सुमेधा की जो है केन्या के पोर्ट लामू में प्रवेश हुआ है, ठीक है। तो INS Sumedha maiden entry at port Lamu Kenya, ठीक है। चलिए अगला जो है केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमन, ठीक है, उन्होंने विजयवाड़ा में जो है कृष्ण वेणी संग जो है स-, अ, संगीता निरंजनम का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो यूनियन मिनिस्टर निर्मला सीतारमन है जो कि दोस्तों women and child development minister हैं, ठीक है। उन्होंने हाल ही में कृष्णवेणी संगीता निरंजनम जो है दोस्तों, अ, उसका उद्घाटन किया गया है। कहाँ पे? विजयवाड़ा में। कहाँ पे? विजयवाड़ा में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला हेडलाइन, अदानी ग्रीन एनर्जी दूसरे सबसे बड़े वैश्विक और पीवी डेवलपर मेरका, मेरकॉम का स्थान जो है दिया गया है, ठीक है। Adani green energy ranked second largest global solar PV developer Mercom, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं टेलर स्विफ्ट। टेलर स्विफ्ट को जो है टाइम का पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है, ठीक है। टाइम मैगजीन जो है तो पर्सन ऑफ द ईयर किसे बताया गया? टेलर स्विफ्ट को, ठीक है। ये दोस्तों एक म्यूजिक, अ, यहाँ पे, अ, सिंगर है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। Taylor Swift named Times person of the year. तो दोस्तों ये थे हमारे इंपॉर्टेंट हेडलाइन, लेकिन इन हेडलाइन पर किस प्रकार से पूछे जाएंगे सवाल उसको करेंगे हम लोग क्विज के फॉर्म में। लेकिन उससे पहले सभी लोग फटाफट से बताएंगे हाउ इज द जोश। अगर हाई है तो फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि आप लोगों ने हेडलाइन को बारीकी से देखा है और अब आप लोग तैयार हैं यहाँ पे क्विज के लिए। जल्दी जल्दी से एक बार यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे यस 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 आ चुका है, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, लेकिन उससे पहले फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। देखिए Lakadong turmeric and Larnai pottery have recently got GI tag recognition, they are native to which Indian state. कह रहे हैं कि देखिए लकडोंग हल्दी, लरनई मिट्टी के बर्तन को हाल ही में जीआई टैग मान्यता मिली है, वे किस भारतीय राज्य के मूल निवासी हैं? क्या वो मेघालय, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड? क्या होगा करेक्ट आंसर?
मेघालय, मेघालय जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, Meghalaya is the correct answer. थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं तो देखिए मेघालय में लॉकदोंग हल्दी को भौगोलिक संकेत टैग से सम्मानित किया गया है। लकदोंग हल्दी को दुनिया की सबसे अच्छी हल्दी जो है आ, हल्दी किस्मों में से एक माना जाता है, जिसमें करक्यूमिन सामग्री लगभग 6.8 से 7.5% होती है। इसका रंग गहरा होता है और इसे उर्वरकों के उपयोग के बिना जो है जैविक रूप से उगाया जा सकता है, ठीक है, मतलब और बिना फर्टिलाइजर के इसको उगाया जा सकता है, ठीक है। लकदोंग हल्दी के साथ साथ जो है गारो जो है दकमंदा, ठीक है, पारंपरिक एक पोशाक है दोस्तों, यहाँ की एक ड्रेस होती है, ठीक है, मेघालय की, ठीक है। लरनई मिट्टी के बर्तन और गारो चुबिच्ची जो है मादक पेय, ठीक है, की भी को भी जो है जीआई टैग मिला है। तो यहाँ पे चार प्रोडक्ट है उनको मिला है, एक तो लॉकडाउन हल्दी, हल्दी को मिला है, ठीक है, उसके अलावा जो है दोस्तों गारो दकमंदा को, ठीक है, फिर गारो चुबिच्ची को जो है ये टैग दिया गया है, ठीक है। गारो दकमंदा गारो जनजाति द्वारा पहनी जाने वाली एक पारंपरिक पोशाक है। लरनई पोट्री जो है दोस्तों जैंताई हिल्स के जो है, जो ज, आपको पता है जैंतिया हिल है, ठीक है, गारो जैंतिया और खासी हिल है, तो जैंतिया हिल्स की एक कलात्मक काली मिट्टी होती है जिससे दोस्तों क्या बनाए जाते हैं, बर्तन बनाए जाते हैं। और गारो चुबिच्ची एक चावल आधारित मादक पेय है, मतलब एक फर्मेंटेड क्या है, एक तरीके का बियर है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए तो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए मेघालय की बात हो रही है तो आपसे ये पूछा जाएगा कि मेघालय के सीएम कौन है, ठीक है, सीएम आपको ध्यान रखना है कि यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है। तो सीएम कौन है जल्दी से बता दीजिए सभी लोग, कोरनाड सांगमा। कौन है? कोरनाड सांगमा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे गवर्नर, गवर्नर मतलब राज्यपाल, ठीक है, तो राज्यपाल कौन हो जाएंगे, तो आपको ध्यान रखना है वो जाएंगे फागू चौहान। कौन हो जाएंगे? फागू चौहान जो है वो यहाँ के क्या हो जाएंगे, राज्यपाल। मेघालय की कैपिटल क्या हो जाएगी? शिलोंग। क्या हो जाएगी? शिलोंग। सबसे ज्यादा वर्षा जो है मौसिनराम में होती है और मौसिनराम जो है वो आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, वो भी आपको जो है मेघालय में देखने को मिलेगा। मेघालय के दोस्तों तीन पहाड़ियां मिलेंगी, जैसे कि हम लोगों ने बात की, गारो, जैंतिया और खासी, ठीक है। और अभी हम लोगों ने देखा कि जो जैंतिया पहाड़ी होती है उस पे जो काली मिट्टी पाई जाती है उसके बर्तन जो बनाए जाते हैं उसको भी जीआई टैग दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, the Shidao Bay plant, the world's first fourth generation nuclear reactor has been launched by which country? कह रहे हैं कि शिदाओ बे संयंत्र दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? क्या वो जापान, चाइना, साउथ कोरिया और वियतनाम? जल्दी से बताइए।
चाइना, चाइना जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा चाइना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था कि न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर, सबसे बड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर एक्सपेरिमेंट किस देश में किया गया? न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर एक्सपेरिमेंट जो है सबसे बड़ा किस देश में किया गया? तब आप इसका आंसर क्या करेंगे, जल्दी से बताइए। कुछ दिन पहले ही हमने किया है, अगर आपने क्लास अच्छे से की है तो आप डेफिनेटली आंसर दे पाएंगे। वेरी गुड, जापान, जापान वो देश हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, जहां पर अब तक का सबसे बड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर एक्सपेरिमेंट किया गया, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलिए अगर हम डिटेल बात करते हैं तो देखिए शिदाओ बे संयंत्र चीन के पूर्वी जो है शेडोंग प्रांत में ये स्थित है, ठीक है। और चीन के पूर्वी शेडोंग प्रांत में शिदाओ बे संयंत्र गैस द्वारा ठंडा किए गए उच्च तापमान वाले रिएक्टरों का उपयोग करता है, जो पारंपरिक दबाव वाले पानी का एक विकल्प है। यह प्रक्रिया अधिक कुशल और लागत प्रभावी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहले दोस्तों यहाँ पे क्या किया जाता था, लिक्विड का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन यहाँ पर क्या किया जा रहा है, गैस का इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं चाइना की, तो ठीक है, चाइना से आपको याद रखना है कि चाइना के प्रेसिडेंट कौन है, ठीक है, तो चाइना के राष्ट्रपति, ठीक है, मतलब प्रेसिडेंट, ठीक है, तो चाइना के प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों, जी जिनपिंग, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि राष्ट्रपति कौन है, तो आप कहेंगे जी जिनपिंग है, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी अगर हम बात करें यहाँ के प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, प्रधानमंत्री कौन है, तो प्रधानमंत्री याद रखेंगे ली कियांग है। कौन है, ली कियांग है। देखिए इस ली कियांग से पहले प्रधानमंत्री थे ली कियांग, क्या नाम था, ली कियांग। और ली कियांग का दोस्तों 2023 में निधन हो गया है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, 2023 में निधन हो गया है। आगे बढ़ते हैं। Vishnu Deo Sai has been appointed as the new chief minister of which state? कह रहे हैं कि विष्णु देव साई जो है वो किस राज्य का नए मुख्यमंत्री नियुक्त हुए हैं? उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना। कहाँ के हुए हैं? वेरी गुड, तेलंगाना। तेलंगाना जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तेलंगाना। देखिए डिटेल बात करते हैं तो जो आदिवासी नेता जो हैं और यू अगर हम बात करते हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री विष्णुदेव साई को 2024 के दोस्तों आम चुनाव के तैयारी के लिए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री पद के लिए भाजपा के उम्मीदवार के रूप में चुना गया है, ठीक है। और उन्हें चौवन नवनिर्वाचित विधायकों द्वारा भाजपा के विधायक दल के नेता के रूप में चुना गया था और वे आगामी चुनावों में जो है उनका प्रतिनिधित्व करेंगे, ठीक है। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करते हैं ठीक है, तो छत्तीसगढ़ के जो अभी मुख्यमंत्री बन रहे हैं तो आपने बताया कि वो बन रहे हैं विष्णुदेव साई, ठीक है। कौन बन रहे हैं? विष्णुदेव साई जो है ये जो है नए मुख्यमंत्री होंगे, ठीक है। क्या होंगे? चीफ मिनिस्टर होंगे, मुख्यमंत्री होंगे, ठीक है। अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये किसकी जगह लेंगे, ठीक है। तो इससे पहले दोस्तों ये भूपेश बघेल जी थे। इससे पहले कौन थे? तो भूपेश बघेल जो थे वो मुख्यमंत्री थे, लेकिन अब मुख्यमंत्री कौन हो जाएंगे? तो अब हो जाएंगे विष्णुदेव साई, ठीक है। अगर पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ के जो है गवर्नर कौन होंगे, राज्यपाल कौन होंगे, तो आप क्या आंसर करेंगे? राज्यपाल जो है कौन हो जाएंगे? हेमंत विश्व शर्मा, नहीं, विश्वभूषण हरिचंदन। कौन हो जाएंगे? विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। विश्वभूषण हरिचंदन जो है यहाँ के क्या हो जाएंगे? राज्यपाल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पे, ठीक है दोस्तों। 190 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे 200 के ऊपर, ठीक है। अगला सवाल आपके लिए, Which state has hosted the 26th Eastern Zonal Council meeting? कह रहे छब्बीसवीं जो है पूर्वी राष्ट्रीय परिषद बैठक की मेजबानी किस राज्य ने की? क्या वो वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड और उड़ीसा? क्या होगा करेक्ट आंसर? बिहार, बिहार कह रहे हैं, ओके। चलिए जो यहाँ पे बिहार बिहार कह रहे हैं भाई उनका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, Bihar is the correct answer, ठीक है। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो देखिए क्षेत्रीय परिषद वैधानिक जो है संवैधानिक नहीं निकाय है, ठीक है। इनकी स्थापना राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 द्वारा की गई थी। इस अधिनियम ने देश को पांच क्षेत्रों, उत्तरी, मध्य, पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी, मतलब चार डायरेक्शन जो है वो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और बीच में सेंटर में विभाजित किया और प्रत्येक क्षेत्र के लिए एक क्षेत्रीय परिषद पर जो है प्रदान किया। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद जो है इसमें बिहार, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम और पश्चिम बंगाल राज्य शामिल है, जो दोस्तों ईस्ट साइड में, और इसका मुख्यालय जो है कोलकाता में है। अध्यक्ष कौन है? केंद्रीय गृह मंत्री इनमें से प्रत्येक परिषद के अध्यक्ष होते हैं। उपाध्यक्ष प्रत्येक क्षेत्र में शामिल राज्यों के मुख्यमंत्री बारी-बारी से उस क्षेत्र के लिए क्षेत्रीय परिषद के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। प्रत्येक एक समय में एक वर्ष की अवधि के लिए पद धारण करता है। इस बार बिहार के सीएम जो है उन्होंने ईस्टर्न जोनल काउंसिल मीट की मेजबानी की है। तो देखिए अगर हम बात करें कि जब हमारा दोस्तों भारत आज़ाद हुआ उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि स्थाप राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो आया था, ठीक है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956, उसके तहत जो है हमारे भारत को पांच उसमें दोस्तों विभाजित किया गया, east west north south and centre वाला पार्ट, ठीक है। तो ईस्ट वाले में जो है दोस्तों बिहार, जैसे कि कौन कौन से राज्य आते हैं तो आपको बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ये वाले राज्य आते हैं। तो इनके अध्यक्ष जो होते हैं वो कौन होते हैं? वो होते हैं होम मिनिस्टर, ठीक है। लेकिन उपाध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो राज्य इसके अंतर्गत आते हैं तो उसके मुख्यमंत्री होंगे बारी बारी से, एक साल के लिए एक मुख्यमंत्री उपाध्यक्ष होंगे। तो इस बार जो है उपाध्यक्ष कौन है? तो बिहार के सीएम है नीतीश कुमार जी, और वो इस काउंसिल के जो है दोस्तों क्या कर रहे हैं? मेजबानी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
अगला जो है, which department of the union ministry of commerce is hosting the twenty seventh W A I P A world investment जो है कॉन्फ्रेंस, ठीक है। तो world association of investment and promotion association इसका फुल फॉर्म है। केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय का कौन सा विभाग सत्ताईसवें डब्ल्यू ए आई पी ए विश्व निवेश सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? Department of commerce, department for promotion of industry and internal trade, department of industry industrial policy and promotion, department of investment and public asset management. क्या होगा करेक्ट आंसर? जी हाँ, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर होना चाहिए टू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा department for promotion of industry and internal trade correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है दोस्तों आप लोगों के लिए ये रहा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो सत्ताईसवां वर्ल्ड जो है कॉन्फ्रेंस हुआ है, इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस 11 से 14 तारीख तक चलेगा दिसंबर में, कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, ठीक है। World association of investment promotion agencies W A I P A का फुल फॉर्म है और यहाँ पे ये जो है सत्ताईसवां है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, which department of union government has launched the scheme and web portal for national award for e-governance? कह रहे हैं कि बताइए केंद्र सरकार के लिए जो है, केंद्र सरकार के किस विभाग ने जो है ई गवर्नेंस के लिए राष्ट्रीय पुरस्कारों के लिए योजना और वेब पोर्टल लॉन्च किया है? Department of scientific and industrial research, department of personnel and training, या फिर department of rural development, department of administrative reforms and public grievances. क्या होगा जल्दी से बताइए। Sir D A R P G, जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ए आर पी जी, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग कहेंगे, ठीक है, department of administrative reforms and जो है पब्लिक ग्रीवेंसेस, ठीक है। चलिए डिटेल में बात करते हैं तो ई गवर्नेंस के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार भारत में सबसे अधिक प्रतिस्पर्धी और प्रतिष्ठित डिजिटल गवर्नेंस पुरस्कार योजनाओं में से एक है और योजना का जो ये लक्ष्य है ई गवर्नेंस के पहल के कार्य का कार्यान्वयन में उत्कृष्टता को स्वीकार करना और बढ़ावा देना है। इसका उद्देश्य सफल ई गवर्नेंस समाधानों के विकास में नवाचार को बढ़ावा देना भी है, ठीक है। इस वर्ष जो है एन ए ई जी 2024 के तहत 16 पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। कितने? 16 अवार्ड दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, as per the NCRB report 2022 which Indian state has topped in the number of fatalities in road accident? कह रहे हैं एनसीआरबी रिपोर्ट 2022 के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य जो है सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों की संख्या में शीर्ष पर है? उत्तर प्रदेश, दिल्ली, तमिलनाडु और महाराष्ट्र। क्या होगा यहाँ पे? कह रहे सर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तो जो लोग उत्तर प्रदेश कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश टॉप पर है, सेकंड नंबर पे है तमिलनाडु और थर्ड नंबर पे कौन सा है तो महाराष्ट्र है। तो जिन लोगों ने उत्तर प्रदेश कहा है उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आप लोगों के लिए थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं तो एनसीआरबी के आंकड़ों जो है आप अगर हम बात करें आंकड़ों के अनुसार 10 लाख से अधिक आबादी वाले उत्तर प्रदेश के सात शहरों में से आगरा, लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों के मामले में सबसे जो है घातक है। तो देखिए कहां कहां पर, आगरा, लखनऊ, कानपुर और प्रयागराज, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और एनसीआरबी के आंकड़ों के मुताबिक 2022 में उत्तर प्रदेश में 36,875 जो है सड़क हादसों में 24,109 लोगों की मौत हुई और 21,696 लोग घायल हुए, जो देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज्यादा मौत का आंकड़ा है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, सबसे ज्यादा जो मौतें हुई हैं या फिर जो घायल हुए थे एक्सीडेंट, रोड एक्सीडेंट में, वो यूपी में हुए हैं। ठीक है, तो सड़क दुर्घटनाओं में मरने वालों की संख्या के मामले में यूपी जो है सूची में शीर्ष पर है। इसके बाद तमिलनाडु, महाराष्ट्र है, जहां पे तीस हजार पाँच सौ छियालीस दुर्घटनाओं में पंद्रह हजार सात सौ अड़तालीस लोग मारे गए और तेईस हजार जो है आठ सौ अठहत्तर लोग घायल हुए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है विच कंपनीज, देखिए which company CEO has been emerged as the highest paid CEO in India. कह रहे हैं किस कंपनी के जो है सीईओ भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ के रूप में उभरे हैं। एचसीएल टेक्नोलॉजी, इंफोसिस, विप्रो और Hindustan Unilever limited. Correct answer क्या होगा? विप्रो, विप्रो जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, विप्रो करेक्ट आंसर होगा। डिटेल में बात करते हैं तो देखिए एचसीएल टेक्नोलॉजी और टीसीएस अधिकारियों की तुलना में भारी वेतन पैकेज के साथ थियरी डेलापोर्टे, कौन? थियरी डेलापोर्टे भारतीय IT क्षेत्र सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ हैं। ठीक है, तो थियरी डेलापोर्टे जो है दोस्तों ये सीईओ हैं किसके? विप्रो के, तो और ये सबसे ज्यादा जो है सैलरी पाने वाले सीईओ हैं। कंपनी फाइलिंग के अनुसार जो है डेलापोर्टे का वेतन पैकेज जो है लगभग रुपए बयासी करोड़ प्रति वर्ष से अधिक है। ठीक है, मतलब हर साल उनको जो है बयासी करोड़ के ऊपर की सैलरी मिलती है। ठीक है, IT क्षेत्र में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ की सूची में दूसरे स्थान पर इंफोसिस के सीईओ हैं। तो देखिए इंफोसिस के सीईओ कौन है, तो आप याद रखेंगे सलील पारेख। ठीक है, सलील पारेख थे, जिनका वेतन पैकेज जो है दोस्तों छप्पन करोड़ रुपए से ज्यादा था। और जो है यहाँ पे जीरोधा के संस्थापक नितिन कामत और निखिल कामत जो है बहत्तर करोड़ का वेतन प्राप्त करते हुए एक स्टार्टअप फर्म से सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ और निदेशक के रूप में उभरे हैं। ठीक है, तो सबसे ज्यादा दोस्तों सैलरी पाने वाले जो है दोस्तों वो कौन है भारत में? तो विप्रो के सीईओ हैं जिनका नाम है थेरी देलापोर्ते। और सेकंड नंबर पे जो है दोस्तों वो कौन है?
इन्फोसिस के जो है दोस्तों सीईओ सलील पारेख, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है दोस्तों आप लोग के लिए रहा question, what is the theme of international mountain day 2023? अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस जो है 2023 का विषय क्या है यहां पर पूछा गया है। क्या वो, women move mountains, sustainable mountain tourism, restoring mountain ecosystem, protecting mountain biodiversity, क्या है जल्दी से बताइए यहाँ पे। ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं, सी जो लोग सी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा रिस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम जो है इसका विषय है, ये ध्यान रखिएगा। और इंटरनेशनल माउंटेन डे जो है हर साल 11 दिसंबर को, कब? 11 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। डिटेल बात करते हैं तो 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस मनाया जाता है और 2023 का विषय जो है रिस्टोरिंग माउंटेन इकोसिस्टम है। अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा नामित एक वार्षिक उत्सव है और यह हमारे जीवन में पहाड़ों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से 2003 से हर साल मनाया जाता है। और आपको पता है कि दोस्तों अगर हम बात करते हैं 10 टू 15 परसेंट जो है आबादी जो है पहाड़ों पर भी रहती है, तो वो दोस्तों उनका एक हैबिटेट जो है वो दोस्तों पहाड़ है। पहाड़ जो है दोस्तों हमें जो है कोल्ड विंड से या फिर हॉट विंड जो होती है डायरेक्टली इंपैक्ट करती हैं, उनसे भी बचाता है। तो इसके जो है दोस्तों महत्व को बताने के लिए इस दिन को जो है मनाया जाता है, ठीक है, इंटरनेशनल माउंटेन डे, ठीक है। और ये 2003 से हर साल मनाया जा रहा है और यह दिन पहाड़ के विकास में अवसरों और बाधाओं को उजागर करने पर केंद्रित है। इसका उद्देश्य पहाड़ों में लोगों और पर्यावरण के लिए वैश्विक स्तर पर सकारात्मक बदलाव लाने के लिए गठबंधन बनाना है, ठीक है। चलिए अगला question, what was UNICEF formed? कह रहे यूनिसेफ का गठन कब किया गया था? 10 अक्टूबर 1946, 11 दिसंबर 1946, 15 दिसंबर 1947 और 7 अप्रैल 1948। किस जो है दिन पर यूनिसेफ को स्थापित किया गया? यहां आप कह रहे सर उन्नीस ग्यारह दिसंबर 1946, तो जो लोग कह रहे हैं 11 दिसंबर 1946 उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सवाल ये बनता है कि बताइए यूनिसेफ को गठन क्यों, गठित क्यों करना पड़ा? क्योंकि दोस्तों वर्ल्ड जो वर्ल्ड वॉर टू थी उसमें जितने भी प्रभावित लोग थे दोस्तों उस वर्ल्ड वॉर टू से, मतलब जितने भी लोग यहाँ पर वो हुए थे, चाहे बच्चे हो चाहे महिलाएं हो, उनके लिए जो है दोस्तों हेल्प के लिए इसको बनाया गया था न्यूयॉर्क में ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है। तो यूनिसेफ का अर्थ जो है, मतलब इसका फुल फॉर्म जो है United Nation International Children Emergency Fund कहते हैं हम लोग, या फिर संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष कहते हैं। यह संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है जो पूरे विश्व में बच्चों को मानवीय और विकासात्मक सहायता प्रदान करने पर केंद्रित है। यूनिसेफ की स्थापना जो है 11 दिसंबर 1946 को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र राहत पुनर्वास प्रशासन द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध में से प्रभावित जो लोग माताओं और बच्चों को तत्काल राहत प्रदान करने के लिए की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है यूनिसेफ बहुत इंपॉर्टेंट है, United Nation International Child Emergency Fund इसका फुल फॉर्म। 11 दिसंबर 1946 को इसको गठित किया गया था।
क्यों किया गया था? क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू में जितने भी दोस्तों प्रभावित महिलाएं और बच्चे थे उनको दोस्तों तुरंत क्या किया जाए, सपोर्ट किया जाए, हेल्प किया जा सके, ठीक है। और ये कहाँ पे दोस्तों गठित हुआ था? तो न्यूयॉर्क में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो हेडलाइन, अगला क्वेश्चन जो है, who is said to be the new chief minister of Madhya Pradesh? Madhya Pradesh के जो है नए मुख्यमंत्री कौन बनने हैं? जगदीश देवड़ा, राजेंद्र शुक्ला, मोहन यादव और शिवराज सिंह चौहान। जल्दी से बताइए। मोहन यादव, मोहन यादव कह रहे हैं, तो जो लोग कह रहे हैं मोहन यादव उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला जी को क्या बनाया गया है? डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर बनाया गया है। शिवराज सिंह चौहान जो है ये फॉर्मर, फॉर्मर चीफ मिनिस्टर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने उज्जैन दक्षिण से विधायक मोहन यादव को नया जो है निर्वाचित मुख्यमंत्री नियुक्त किया है। भोपाल में भाजपा मुख्यालय में हुई बैठक में अट्ठावन वर्षीय नेता को भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में नामित किया गया है। विधानसभा के लिए चुने जाने के बाद इस्तीफा देने वाले केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को नया विधानसभा अध्यक्ष नामित किया गया है। शपथ लेने के बाद जो है सुंदरलाल पटवा, उमा भारती, बाबूलाल गौर और शिवराज सिंह चौहान के बाद यादव भाजपा के पांचवें मुख्यमंत्री होंगे, ठीक है। इससे पहले दोस्तों कौन-कौन मुख्यमंत्री रह चुके हैं मध्य प्रदेश की अगर हम बात करते हैं भाजपा की तरफ से, तो सुंदरलाल पटवा, उमा भारती, बाबूलाल गौर और शिवराज सिंह चौहान, ठीक है। इनमें से जो है चौहान 16 साल से अधिक समय तक मुख्यमंत्री रहे थे, ठीक है। अब कौन होंगे? मोहन यादव, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, who has been named as the international anti corruption champion by the US State Department? अमेरिकी विदेश विभाग द्वारा जो है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन के रूप में किसे नामित किया गया है? क्या वो निखिल दे हैं, एंटोनियो जो है सर्वेंटिस गेर्शिया है, जीन दे द्यू है, या फिर रोजीना इस्लाम? कौन है यहाँ पे फटाफट बताइए। निखिल दे, निखिल दे जो लोग कह रहे हैं option number one one one, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कौन हो जाएंगे? निखिल दे जो है वो करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं 2023 एंटी करप्शन चैंपियन जो है निखिल दे को दिया गया है। तो INL recognise Nikhil De as the anti corruption champion for his seminal role in the social movement aimed at transparency, accountability, public audits, ठीक है, एंड जो है participatory democracy to counter corruption in government welfare programme in India, ठीक है। चलिए निखिल दे नाम याद रखिएगा जिनको एंटी करप्शन चैंपियन बताया गया है। अगला जो है दोस्तों क्वेश्चन आपके लिए, who is set to receive the sorry Padmapani life time achievement award at Ajanta Ellora film festival? Ajanta Ellora film महोत्सव में पद्मनी लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे किसे मिलेगा? अमिताभ बच्चन जी को, जावेद अख्तर जी को, ऋषि कपूर और शशि कपूर, किसको मिलेगा?
जावेद अख्तर, जावेद अख्तर जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number B, Javed Akhtar जो है वो करेक्ट आंसर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुआ है कि पद्मपानी जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2024-25 है वो मिस्टर जावेद अख्तर जी को दिया जाएगा, जो कि एक दोस्तों लिरिसिस्ट है, राइटर है और दोस्तों अगर हम बात करें screen play writer, social activist है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला है what is the objective of Viksit Bharat at the rate 2047 voice of youth. कह रहे विकसित भारत 2047 युवाओं की आवाज का उद्देश्य क्या है? Economic development, youth empowerment and participation, environment conservation और नेशनल सिक्योरिटी। क्या होगा यहाँ पे? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा B option, youth empowerment and participation जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। युवा सशक्तिकरण और जो है भागीदारी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जो है लॉन्च करेंगे Viksit Bharat at the rate 2047 voice of youth 11 December 2023 को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, which armed force are participating in the joint military exercise WINBEX 2023। देखिए संयुक्त, यहाँ पे संयुक्त सैन्य अभ्यास विनबैक्स 2023 में कौन से सशस्त्र बल जो है भाग ले रहे हैं? Indian, Vietnam, India and China, India Russia, India और यूएस। कर sir A option, A option, तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाए? करेक्ट आंसर होगा इंडिया और वियतनाम जो है करेक्ट आंसर होगा, भारत और वियतनाम, ठीक है। डिटेल में बात करते हैं तो संयुक्त सैन्य अभ्यास विनबैक्स 2023 के चौथे संस्करण में, देखिए फोर्थ एडिशन है, ठीक है, इस बार का चौथा संस्करण है और इसमें भाग लेने के लिए जो है दोस्तों 45 कर्मियों वाली भारतीय जो है अगर हम बात करें सशस्त्र बल की टुकड़ी हनोई वियतनाम पहुँची है। यह अभ्यास जो है 11 से 21 दिसंबर 2023 तक हनोई वियतनाम में आयोजित की जाएगी। विनबैक्स जो अभ्यास जो है 2018 में शुरू की गई थी और तब से दोस्तों ये हर साल होता आ रहा है और पहला संस्करण जो है वो जबलपुर मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया था, ठीक है। कहाँ पे? पहला संस्करण जबलपुर मध्य प्रदेश। ये भारत का भारत और वियतनाम में वैकल्पिक रूप से आयोजित एक वार्षिक प्रशिक्षण कार्यक्रम है। अंतिम संस्करण अगस्त 2022 में चंडी मंदिर मिलिट्री स्टेशन में आयोजित किया गया था, ठीक है, जो लास्ट एडिशन हुआ था। और इस बार जो है दोस्तों वो कहाँ पर हो रहा है? हनोई वियतनाम में, ठीक है। चलिए अगला question, who virtually address the pre event summit biotechnology the path of innovation and wellness for the Viksit Bharat. कह रहे प्री इवेंट शिखर सम्मेलन जैव प्रौद्योगिकी विकसित भारत के लिए नवाचार और कल्याण का मार्ग को किसने जो है यहाँ पे वस्तुत संबोधित किया है? भूपेंद्र पटेल, डॉक्टर मनसुख लाल मंडविया, जितेंद्र सिंह और नितिन गडकरी। मनसुख लाल मंडविया, मनसुख लाल मंडविया, तो जो लोग मनसुख लाल मंडविया कह रहे हैं डॉक्टर मनसुख लाल मंडविया, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए डिटेल बात करते हैं तो देखिए केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जो है डॉक्टर मनसुख लाल मंडविया जी ने उनको अभी हाल ही में विज्ञान भवन साइंस सिटी अहमदाबाद गुजरात में गुजरात के मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र पटेल की उपस्थिति में जो है इस इवेंट शिखर सम्मेलन जैव प्रौद्योगिकी विकसित भारत के लिए नवाचार और कल्याण का मार्ग को वर्चुअली संबोधित किया है। शिखर सम्मेलन जो है दसवें वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन के लिए एक प्रारंभिक कार्यक्रम है जो जनवरी 2024 को महात्मा गांधी मंदिर Gandhinagar gateway to the future की थीम के तहत होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, which Indian navy ship recently made its maiden entry at port Lamu Kenya? कह रहे हैं हाल ही में जो है किस भारतीय नौसेना के जहाज ने केन्या के पोर्ट लामू में अपनी पहली प्रविष्टि जो है दर्ज की है? आईएनएस विक्रांत, सुमेधा पर, पर ये जो है प्रलाया और का, कावरत्ती। जल्दी से बताइए। यहाँ पे क्या सर सुमेधा, सुमेधा, तो जो लोग ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं आईएनएस सुमेधा, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए थोड़ा डिटेल बात करते हैं। तो अफ्रीका में चल रही दोस्तों अभी आ, आ, चल रही लंबी दूरी की तैनाती के लिए एक हिस्से के रूप में भारतीय नौसेना जहाज सुमेधा 9 दिसंबर 2023 को केन्या के पोर्ट लामू में पहुंचा है। यह यात्रा जो है केन्या में हाल ही में विकसित बंदरगाह पर किसी भी भारतीय नौसेना जहाज का पहली बंदरगाह यात्रा का प्रतीक है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, who inaugurated the Krishnaveni Sangeet Niranjanam in Vijayawada? कह रहे विजयवाड़ा में जो है कृष्णवेणी संगीत जो है संगीत निरंजनम का उद्घाटन किसने किया है? नरेंद्र मोदी, निर्मला सीतारमन, अमित शाह और नितिन गडकरी। किसने किया है? यहाँ पे सर निर्मला सीतारमन जो है, तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन हो जाएंगे? करेक्ट आंसर होंगी निर्मला सीतारमन, करेक्ट आंसर हो जाएंगी, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़े। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं डिटेल में थोड़ा सा। तो आप देख सकते हैं कृष्णवेणी संगीत जो है निरंजनम जो है आंध्र प्रदेश में होगा। म्यूजिक क्राफ्ट कुशन, ठीक है, कब से कब? 10 से 12 दिसंबर विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में होगा। और कौन करेगा दोस्तों? तो फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन जी। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। What is Adani Green Energy Limited current ranking in the global solar PV developer sector according to the Mercom Capital Group annual global report? Mercom Capital Group की वार्षिक जो है वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक और पीवी डेवलपर क्षेत्र में अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की पर, जो है वर्तमान रैंकिंग क्या है? पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी, कौन सी रैंकिंग है? यहाँ पर सर दूसरी, दूसरी, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ठीक है, यहाँ पे दूसरी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगर हम डिटेल बात करते हैं तो देखिए मेरकॉम कैपिटल ग्रुप के वार्षिक वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार जो अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड को वैश्विक सौर ऊर्जा क्षेत्र में दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक सौर पीवी डेवलपर घोषित किया गया है। मेरकॉम कैपिटल ग्रुप जो है एक स्वच्छ ऊर्जा संचार और अनुसंधान फर्म है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, Who has been named as the Time Person of the Year 23? देखिए वर्ष 2023 के टाइम पर्सन के रूप में किसे नामित किया गया है? Taylor Swift, Lionel Messi, Narendra Modi और शाहरुख खान। क्या होंगे करेक्ट आंसर?
टेलर स्विफ्ट, टेलर स्विफ्ट जो लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये एक सिंगर है बहुत ही फेमस, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि टेलर स्विफ्ट जो है अपने आ, साल का अंत एक प्रशंसा के साथ कर रही हैं। पॉप सुपरस्टार को बार्बी और किंग चार्ल्स थ्री को जो है पछाड़ते हुए टाइम पत्रिका का 2023 का पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है। टाइम ने कहा है कि दोस्तों स्विफ्ट को इसलिए चुना गया है क्योंकि उन्होंने जो है दुनिया भर के लोगों को गंभीर रूप से अंधेरे समय में आशा देने का एक तरीका ढूंढ लिया था। सर जो है पॉल मैकॉर्टनी और लियोनल रिची को पछाड़कर स्विफ्ट वर्ष की जो है सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए जो है सात ग्रैमी नामांकन प्राप्त करने वाली पहली गीतकार बन गई हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा टेलर स्विफ्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहाँ पर आज हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने वो सारे न्यूज़ को कवर किया है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं दोस्तों एसएससी रेलवे डिफेंस एग्जाम की या अदर एग्जाम की, तो आप जुड़ सकते हैं Testbook सुपर कोचिंग पे, जहां पर Testbook दोस्तों आपको प्रोवाइड करता है live classes for the doubt clearance, mock test for practice और पीडीएफ फॉर द रिवीजन. आपको सिर्फ क्या करना है, कूपन कोड का इस्तेमाल करना है। कूपन कोड क्या है, Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इस्तेमाल करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। और आज का होमवर्क है name the highest plateau on the earth. देखिए पृथ्वी पर सबसे ऊंचे पठार का नाम आपको बताना है, ठीक है। ये आज का होमवर्क है, नोट डाउन कर लीजिएगा। और दोस्तों पीडीएफ कहां पर मिलेगी, टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए at the rate Gaurav sir Testbook, वहां पर एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको सारी पीडीएफ वगैरह मिल जाती हैं, वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट्स मिलते हैं, डाउट्स आप क्लियर कर सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो आप मेरे साथ, ठीक है। और कि यहाँ पे अगर हम बात करें किस तरीके से आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, तो सिंपली आप यूट्यूब पे चले जाइएगा। कहाँ पे जाएंगे, यूट्यूब पे जाएंगे और यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC railway by Testbook channel पे। किस पे जाना है, तो super coaching SSC railway by Testbook channel पे जाएंगे। वहां पे जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो आपको देखिए daily current affairs की आपको क्या मिलेगी, प्लेलिस्ट मिलेगी, ठीक है। कल की क्लास, परसों क्लास, सारे दिन की क्लासेस आपको यहाँ पर मिल जाती हैं, ठीक है। उसके अलावा देखिए आपको सारी SSC GD की क्लासेस, सारी क्लासेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। लाइव क्लास में जाके देखिए कल के होमवर्क पहले हम लोग चेक कर लेते हैं, कल किसने किसने होमवर्क किए हुए कल की क्लास में। अरे ये क्या हो गया भाई, ठीक है, यहाँ पे आप सिंपली क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, आप चले जाएंगे। सबसे पहले तो लाइक कर देंगे, जिन्होंने लाइक नहीं किया है अभी तक लाइक और शेयर कर देंगे फटाफट से। यहाँ पे देखिए अमित नीलकंठ जी ने सबसे आंसर, सबसे पहले आंसर किया है, तो Furnace Creek in Death Valley California, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अक्कू जी ने आंसर किया है the hottest place of the Death Valley, ठीक है। आप लोग, अच्छा कल मैंने पूछा था कि छः बजे या सात बजे टाइम से रहेगा, तो यहाँ पर अक्कू जी कह रहे हैं सर छः बजे टाइम रहे, सही रहेगा, ओके ठीक है अक्कू जी, ट्राई करेंगे कि इसी टाइम पर क्लास की जाए, ठीक है। फिर कीर्ति जी ने भी आंसर किया है, बहुत ही बढ़िया कीर्ति जी, Then उसके बाद सरस्वती जी ने आंसर किया है, बहुत ही बढ़िया सरस्वती जी। फिर तोषा जी ने आंसर किया है, सर टाइमिंग जैसा है वैसे ही ठीक है सर, ओके ठीक है, फिर तो कोई इशू ही नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद यहाँ पर the hottest यहाँ पे कन्वर प्रीत जी कह रहे हैं sir seven A M class time कर दो। तो देखिए अभी यहाँ पर एक ही आया है, एक वोट आया है सात बजे, बाकी तो अभी छः बजे, फिर देखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे सस्मिता जी ने कहा है, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, थैंक यू जो मुंडा सरदार, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर बंगा राजू जी ने thank for the session sir, this is Banga Raju from Andhra Pradesh Visakhapatnam, ठीक है। ट्वेल्व मंथ Current Affairs दोस्तों मैं आपके लिए इस बार अभी जैसे मैंने आपको बताया सैटरडे को मैं लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। सुबह क्लास होगी आठ से दस बजे, टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिएगा, ठीक है। तो बंगाराजू आप उसमें जुड़ जाइएगा। सर टाइमिंग छः एम ही सही है, आदत हो गई है अब जल्दी उठकर पढ़ने की, बिल्कुल सही है पीयूष जी, कोई दिक्कत बात नहीं है। सर एक बार वन ईयर का Current Affairs करा दीजिए, लव फ्रॉम झारखंड। बाबूदास जी इस शनिवार को मैं आपके लिए बारह महीने का Current Affairs लेकर आ रहा हूँ सुबह आठ से दस बजे, ठीक है, सैटरडे को, ठीक है। और गुड मॉर्निंग सर, ठीक है, क्लास टाइमिंग छः बजे, ठीक है, बाकी आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। नहीं मुझे अपने हिसाब से नहीं करना, मुझे आपके हिसाब से करना है, राइट। फिर उसके बाद यहाँ पे आ, सर मेरा नाम केजिया है, ओके केजिया जी ने आंसर किया है फर्नेस क्रीक, ठीक है केजिया जी, और आपका आ, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे तनु जी ने आंसर किया है डेथ वैली, तो ठीक है, बहुत बढ़िया तनु। तो फिर उसके बाद दिनेश जी ने आंसर किया है जय हिंद बंगा राजू। फिर उसके बाद हर्ष जी ने आंसर किया है, संदीप जी ने आंसर किया है, SSC Ashish sir good morning, good morning Alok ji, good morning, good morning. Babu ji ने आंसर किया है, then Biplab जी ने आंसर किया है, ठीक है। देखिए इसी तरीके से आंसर करना है, इससे क्या होगा ना, आ, आपका रिवीजन भी होगा और जिसके आंसर आपको अच्छे लगे, कुछ सीखने को मिला तो उसको लाइक ज़रूर किया करिए, ठीक है। और देखिए जो लोग कोर्स अवेल करना चाहते हैं, आपको लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में, एसएससी सुपर कोचिंग, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल्स मिलती हैं। आप सुपर कोचिंग पे क्लिक करिए, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उस पर चले जाइए। अगर आप SSC GD की कर रहे हैं तो जीडी पे, या फिर अगर आप दोस्तों मल्टीपल एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सुपर पैक पे, यहाँ पे सारे एग्जाम का कंटेंट आपको मिल जाता है। फिर आईबी कर रहे हैं तो आईबी एसीआईओ पे जा सकते हैं, सीजीएल कर रहे हैं तो सीजीएल पे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम जीडी कर रहे हैं तो फॉर जीडी पे जाएंगे, ठीक है। जीडी पे गए, वहां पर सेम प्रोसीजर है सारे के लिए ही। आप देख लीजिए कौन कौन से सुपर टीचर्स वहां पर आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, आप चेक कर सकते हैं। डेमो क्लासेस आप देख सकते हो, ठीक है, टेस्ट सीरीज देख सकते हो, स्टडी नोट्स और प्राइसिंग आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। चार सौ उनचास रुपये का है, इसमें आप कूपन कोड अप्लाई कर दीजिए। कूपन कोड आप क्या अप्लाई करेंगे, गौरव एम, क्या अप्लाई करेंगे, क्या हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, Gaurav and coupon coupon code apply करेंगे। जैसे ही अप्लाई करेंगे तो ये दोस्तों डिस्काउंट हो जाएगा। यहाँ पे अभी ऑप्शन नहीं आ रहा है, शायद कीबोर्ड का इसमें ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Gaurav M, G A U R A V M, ठीक है।
तो ये रहा दोस्तों पूरा सेशन जहां पर हम लोगों ने सारी चीजें की हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी आपकी क्लास छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ सवा सात बजे, जहां पर हम लोग करेंगे एसएससी एमटीएस के लिए सवाल। तब तक के लिए आप क्या करेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपनों का ख्याल रखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।